Subscribe button पे क्लिक करके हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल पे क्लिक कर दीजिए हमारा लेटेस्ट video पहले पाने के लिए।
दोस्तों इसी video के माध्यम से हम yes bank stock के ऊपर टेक्निकल एनालिसिस करने जा रहे हैं। तो चलिए दोस्तों इसी स्टॉक का चार्ट पैटर्न ओपन करके ये स्टॉक का मूवमेंट के हिसाब से इस स्टॉक के ऊपर डिटेल्स पे एनालिसिस करके जानते हैं कि क्या हमको इस स्टॉक के ऊपर अभी खरीदारी करना चाहिए। अगर हम इस स्टॉक पे खरीदारी करना चाहते हैं तो किसी लेवल के आसपास हमको इस स्टॉक पे खरीदारी करना सही रहेगा और ये स्टॉक के लिए किसी लेवल के आसपास सपोर्ट और किसी लेवल के आसपास रेजिस्टेंस का लेवल आ रहा है। दोस्तों ये स्टॉक एक फंडामेंटली बहुत अच्छा स्टॉक है। तो एक फंडामेंटली अच्छा स्टॉक जब नीचे की तरफ आ जाता है उसी स्टॉक के ऊपर हमको खरीदारी करना सही रहता है, लेकिन किसी लेवल के आसपास ये स्टॉक के ऊपर खरीदारी करना है। चलिए उसका चार्ट पैटर्न देख के इस स्टॉक के बारे में डिटेल्स पे जानते हैं। देखिए दोस्तों मैंने yes bank stock का डेली चार्ट ओपन किया है। तो दोस्तों डेली चार्ट के हिसाब से मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया है। देखिए ये स्टॉक का अगर आप ऑल टाइम हाई के आसपास देखोगे, देखिए एक साल पहले ये लगभग 400 के ऊपर ट्रेड कर रहा था, लेकिन ये स्टॉक का जब डाउन ट्रेंड शुरू हुआ, देखिए इसका डाउन ट्रेंड के हिसाब से इसका जो लो बनाया ये 148 लेवल के आसपास, और इसी 148 का लेवल देखिए 2 से 3 महीना के अंदर ये 400 से लेकर 148 तक आ गया। और दोस्तों ये लेवल के आसपास आने के बाद इसी लेवल से देखिए ये बाउंस बैक देके ऊपर की तरफ जाने लगा। और मैंने ये जो trend line ड्रॉ किया था इसी trend line के ऊपर ही ये ट्रेड कर रहा था। और देखिए दोस्तों लेकिन जब एक डबल टॉप का लेवल के आसपास आया, मतलब जब ये 285 लेवल के आसपास आया, इसी लेवल के आसपास ये शॉर्ट सेलिंग का पोजीशन बनाया। देखिए दोस्तों ये जो candle stick pattern आपको दिख रहा है ये बियरिश एनगल्फिंग का पैटर्न है। तो बियरिश एनगल्फिंग का पैटर्न के हिसाब से इसी लेवल के आसपास ये स्टॉक नीचे जाने के लिए हमको सिग्नल दिया। और दोस्तों इसी लेवल से देखिए कॉन्टिन्यूसली ये स्टॉक नीचे की तरफ जा रहा है। और जब ये trend line को ब्रेक किया उसके बाद बहुत तेजी से ये नीचे की तरफ जाना शुरू हुआ है और इसके बाद वापस कभी ऊपर की तरफ ये स्टॉक मूव नहीं किया है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मैंने ये जो trend line ड्रॉ किया है इसी trend line के नीचे अभी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। और ये स्टॉक जब वापस ये 148 लेवल के आसपास आया था, लग रहा था इसी लेवल के आसपास ये स्टॉक के लिए सपोर्ट का लेवल बनेगा, लेकिन वापस ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल को ये क्रॉस करके ये नीचे की तरफ जा रहा है। अगर आप उसका ओवरऑल ट्रेंड को देखोगे, देखिए lower high lower low pattern form करके ये धीरे धीरे नीचे की तरफ जा रहा है।
तो दोस्तों ये स्टॉक जब 79 के आसपास आया, देखिए 79 के आसपास आने के बाद लगभग एक महीना इसी 79 के ऊपर ये ट्रेड करने लगा, लेकिन ये 79 का लेवल भी ये स्टॉक के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल बन नहीं पाया, क्योंकि देखिए 79 का लेवल ये स्टॉक के लिए इसी लेवल के आसपास एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल बना रहा था, लेकिन फिर भी इसी लेवल पे ये स्टॉक टिक नहीं पाया और ये लेवल को जब ब्रेक किया है देखिए और ज़्यादा तेजी से नीचे की तरफ जा रहा है। दोस्तों ये इसके continuously lower high lower low pattern form कर रहा है और देखिए ये जो लास्ट ट्रेडिंग डे पे जो पैटर्न फॉर्म किया है ये एक बाइंग का पैटर्न है, मतलब ये स्पिनिंग टॉप का पैटर्न फॉर्म करने के साथ ये जो डबल candlestick pattern फॉर्म किया है ये एक बुलिश हारामी का पैटर्न फॉर्म किया है। और दोस्तों ये बाइंग का पैटर्न ये एक double buttom का लेवल पे आने के बाद ही फॉर्म किया है। देखिए इसके लिए जो double buttom का लेवल आ रहा है ये 58 लेवल के आसपास, मैंने यहाँ पे आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों ये 58 का लेवल ये स्टॉक 4 से 5 साल पहले इसी लेवल के आसपास आया था और ये लेवल से ये स्टॉक देखिए कितना तेजी से ऊपर की तरफ गया था और देखिए अभी वापस ये 58 का लेवल के आसपास पहुंच गया है। तो दोस्तों ये 58 का लेवल ये स्टॉक के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल है। अगर ये स्टॉक इसी लेवल के आसपास रुकता है और इसी लेवल से बाइंग का पैटर्न फॉर्म करके वापस ऊपर की तरफ जाता है तो दोस्तों ये स्टॉक पे आप बाइंग का पोजीशन बना सकते हो। लेकिन अगर ये स्टॉक ये 58 लेवल को तोड़ देता है तो फिर वापस इसके लिए जो सपोर्ट का लेवल आएगा ये 53 लेवल के आसपास। अगर ये स्टॉक ये 58 का लेवल को तोड़ता है तो देखिए उसके बाद उसके लिए 43 का लेवल सपोर्ट का लेवल बनेगा। तो अगर आप सोच रहे होंगे कि अभी इसी लेवल के आसपास हमको खरीदारी कर लेना चाहिए, दोस्तों आपको थोड़ा अभी वेट करना पड़ेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे बाइंग का पैटर्न फॉर्म कर रहा है फिर भी इसका जो ट्रेंड है ये नेगेटिव है। नेगेटिव मतलब ये स्टॉक धीरे धीरे नीचे की तरफ जाने के हमको सिग्नल दे रहा है। इसीलिए दोस्तों हमको अभी थोड़ा वेट करना है। अगर ये इसी लेवल के आसपास 2-3 दिन ट्रेड करके धीरे धीरे ऊपर की तरफ जाने लगेगा और ये जो trend line मैंने ड्रॉ किया है इसी trend line को क्रॉस करके ऊपर जाके ट्रेड करेगा, तभी आप इसी स्टॉक पे खरीदारी करना सही रहेगा। क्योंकि देखिए अगर कोई भी स्टॉक नीचे की तरफ जाता है वो कितना ज़्यादा नीचे जाएगा हम ये बोल नहीं सकते। इसीलिए दोस्तों उसका सपोर्ट का लेवल तक हमको वेट करना है। तो ये स्टॉक अभी एक सपोर्ट का लेवल पे आके पहुंचा है, लेकिन इसी सपोर्ट का लेवल पे जब तक इसका ट्रेंड रिवर्स नहीं होता है तब तक हमको इसी स्टॉक पे खरीदारी नहीं करना चाहिए। ठीक है दोस्तों, ये था yesbank stock के ऊपर मेरा टेक्निकल एनालिसिस और इसी टेक्निकल एनालिसिस के हिसाब से हमको अभी थोड़ा वेट करना है। अगर ये ट्रेंड चेंज होता है तो अभी आप इसी लेवल के आसपास खरीदारी कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको intraday trading करना है, मैंने आपको एक चीज़ बताना चाहता हूं। दोस्तों मैंने निफ्टी फ्यूचर के ऊपर एक हेजिंग का स्ट्रैटेजी बनाया है।
और ये स्ट्रैटेजी बहुत अच्छा काम दे रहा है। इसलिए मैंने कॉन्टिन्यूसली 3 महीना से ज़्यादा टाइम हो गया इसी स्ट्रैटेजी के ऊपर खुद लाइव मार्केट में ट्रेड करके इसका रिजल्ट को आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों, अगर आप इंट्राडे पे बहुत ज़्यादा नुकसान कर चुके हो दोस्तों, ये स्ट्रैटेजी आपके लिए है, क्योंकि इस स्ट्रैटेजी के माध्यम से जो मैक्सिमम रिस्क आ रहा है 2-3% के आसपास मैक्सिमम रिस्क आ रहा है और इस स्ट्रैटेजी पे मैक्सिमम टाइम 1% से भी कम रिस्क आ रहा है। और दोस्तों अगर आप प्रॉफिट का बात करोगे, इस पे 2% से लेकर 6-7% तक आराम से प्रॉफिट आ जाता है। लेकिन मैंने अभी आपको बताया है कि मैंने हर दिन इसी स्ट्रैटेजी को यूज करके कैपिटल का मिनिमम 1% के आसपास प्रॉफिट बुक कर लूंगा। इसीलिए दोस्तों मैंने कंटिन्यूअसली 3 दिनों से इसी स्ट्रैटेजी के ऊपर 1% से ज़्यादा प्रॉफिट जब भी आ रहा है मैंने वो प्रॉफिट को बुक कर लेता हूँ। दोस्तों आप मुझे हमेशा ये बोल रहे थे कि कोई भी एक ऐसा स्ट्रैटेजी बनाइए, भले ही वो पेड स्ट्रैटेजी हो, लेकिन वो स्ट्रैटेजी बहुत अच्छा काम देना चाहिए। इसलिए दोस्तों मैंने इसी स्ट्रैटेजी को बना के खुद लाइव मार्केट में ट्रेड करके इसका रिजल्ट आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। दोस्तों जिन लोगों ने इसी स्ट्रैटेजी को लिए हैं और इसी स्ट्रैटेजी के माध्यम से काम कर रहे हैं उन लोगों का बहुत अच्छा पॉजिटिव फीडबैक आ रहा है। तो चलिए दोस्तों, मैंने इसी स्ट्रैटेजी को यूज करके आज तक जो भी सारे ट्रेड किया है उसका रिजल्ट के बारे में एक बार जान लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसी स्ट्रैटेजी पे काम करने के लिए बेसिकली 1 लाख के आसपास इन्वेस्टमेंट चाहिए। अगर आपका ट्रेडिंग अकाउंट में इतना इन्वेस्टमेंट है तो आप इस स्ट्रैटेजी पे आराम से काम कर सकते हो। और देखिए दोस्तों, मई मंथ पे मैंने इस स्ट्रैटेजी के माध्यम से जब काम किया था तो ये 18% से ज़्यादा रिटर्न दिया था। दोस्तों 18% का रिटर्न अगर आपको कम लग रहा है, मैंने एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ, ये रिटर्न एक ही महीना के अंदर एक बहुत बड़ा रिटर्न होता है। क्योंकि देखिए दोस्तों, जनरली अगर आप फिक्स्ड डिपॉजिट या म्यूचुअल फंड के बारे में सोचोगे, बेसिकली फिक्स्ड डिपॉजिट पे हमको सालाना 8% के आसपास रिटर्न मिलता है और म्यूचुअल फंड पे बेसिकली मैक्सिमम 30 से 35% के आसपास रिटर्न मिल जाता है। लेकिन देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये एक एक महीना में 18% के आसपास रिटर्न दे रहा है। इसीलिए दोस्तों ये रिटर्न एक बहुत बड़ा अमाउंट है। क्योंकि देखिए अगर मिनिमम 10% के आसपास रिटर्न भी आता है तो एक साल के अंदर हमारा कैपिटल डबल हो जाएगा। इसीलिए दोस्तों ये रिटर्न एक बहुत बड़ा अमाउंट होता है। और देखिए दोस्तों, जून मंथ पे ये स्ट्रैटेजी लगभग 18% के आसपास रिटर्न दिया था। जुलाई मंथ पे मार्केट थोड़ा साइडवाइज था, फिर भी देखिए यहाँ पे 13% के आसपास रिटर्न आ गया था। और दोस्तों अभी अगस्त मंथ कंटिन्यू चल रहा है और देखिए अगस्त मंथ का 1 अगस्त से लेकर 23 अगस्त तक मैंने जो भी सारे ट्रेड किया है उसका रिजल्ट जो प्रॉफिट आया उसको ग्रीन पे और जो लॉस आया उसको रेड कलर पे सिलेक्ट किया है।
और देखिए दोस्तों, ये 3 दिनों से जब भी मेरा 1% से ज़्यादा प्रॉफिट आ रहा है, मैंने वो प्रॉफिट को बुक कर लेता हूँ। तो दोस्तों अगर आप ये 1 अगस्त से लेकर 23 अगस्त तक जो भी प्रॉफिट या लॉस आया है, अगर आप ये सारे रिजल्ट को मिलाओगे, देखिए नेट नेट 14,055 के आसपास प्रॉफिट ऑलरेडी आ चुका है। दोस्तों ये एक महीना कंप्लीट होने में और भी 5 ट्रेडिंग डे बचा है और देखिए अभी तक ये 14% के आसपास ऑलरेडी रिटर्न दे चुका है। इसलिए दोस्तों मैं हमेशा आपको बोल रहा हूँ ये स्ट्रैटेजी बहुत अच्छा काम दे रहा है। अगर आप लोगों की स्ट्रैटेजी चाहिए तो मैंने मेरा व्हाट्सअप का नंबर डिस्क्रिप्शन सेक्शन पे दिया है, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, ये था yes bank stock के ऊपर एनालिसिस और मैंने ये जो निफ्टी हेजिंग का स्ट्रैटेजी बनाया है उसी स्ट्रैटेजी के बारे में भी आप लोगों के साथ शेयर किया। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।